एक ऐसा मामला सामने आया है जिसे सुनकर आप हैरान रह जाएंगे मामला तिलकामान जी भागलपूर विश्वी द्यालेय से जुड़ा हुआ है जहां दो छात्राएं आपस में बात्रूम में ही भिल गए और चाकू बाजी की घटना को अंजाम दे डाला इस बात को कुलपती मानने से इंकार कर दिये की चाकू बाजी की घटनाय हुई है लेकिन युनिवसिटी विभाग के द्वारा चात्रा के पास से दो चाकू बरामत किये गए है बतादे की इन दोनों पीजी के कई विशयों के एकजाम चल रहे हैं जिसको लेकर ये दोनों चात्राय भी एकजाम देने के लिए पहुची थी जिन चात्रा के बीच विवाद हुआ है एक होम साइंस की है तो वहीं दूसरी मनोविज्यान की चात्रा है इस घटना को सबसे पहले विभाग के चतुर्त वरगिय कर्मचारी बंबम ने देखा इसके बाद इसकी जानकारी विभाग के हेच ओडी सहित शिक्षकों को दी गई जिसके बाद मौके पर पहुँच कर दोनों को शांत करवाया और दोनों के बीच सुलह भी करवाए गई जिसको लेकर विभाग के हेच ओडी ने दोनों चात्रों के परिजनों को कार्याले बुलाया और लिखित लेकर दोनों को जाने दिया लेकिन किसी ने इसकी सूचना कुलपती डॉक्टर जवाहरलाल को दे दी इसके बाद कुलपती विभाग पहुचे और मामले की जानकारी ली उन्होंने कहा कि हमें लगता है कि इसके पीछे कोई बहुत बड़ी कारण होगी हमारे द्वारा इसकी पुलिस जाच कराए जाएगी सिक-छक ने देखा न दोनों को लड़किओं को लड़ते हुए फिर बाद में जो है एक फोटो आया है छोटी छोटी चाकू है उसका भी पता नहीं उसने बताय कि उसके बैघ में था तो ये सारा चीज हो गया है उसके वाद में गर्जियन को लोकर के चले गए लेकिन मेरा यह सोचना है कि एक लड़की ने दूसरी लड़की को बात्रूम के अंदर घीचा यहीं पर मैटर सीरियस दिखता है वो तो अच्छा है कि हिस्ट्री डिपार्टमेंट के एक कर्मचारी है उसने हला मचाया बंबन ने पहले देखा अल्ला करते हुए तो वहां जाकर देखा फिर उसने बुला है तो कोई बड़ी घटना हो सकती है हमको लगता है कि इसमें कोई बहुत बड़ा यह है जिसकी पुलिस इंक्वाड़ी होगी लेकिन अभी सुई जाले के अस्तर पर मैंने हेड को हिस्टी को बोला क्या आप एक घटना क्रम को आप लेकर के फ्रॉक्टर के दीजिए और पुलिस के इनफॉर्म के चाहिए